Dosto, आज के Is Video Me हम बात करेंगे कि हम Phonepe App के द्वारा जो अपनी बिजली का बिल है वो किस तरह से जो है ऑनलाइन घर बैठे ही जो है पे कर सकते हैं। तो Is Video Me मैं आपको कंप्लीट प्रोसीजर बताऊंगा, तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखें। वीडियो में बताए हुए प्रोसीजर को फॉलो करते हुए आप भी जो है अपनी ईजिली जो बिजली का बिल जमा करें। तो इसके लिए आप बने रहिए आपके अपने यूट्यूब चैनल Tech Yadav के साथ। तो Phonepe App के द्वारा इलेक्ट्रिसिटी का बिल पे करने के लिए सबसे पहले आपको फ़ोनपे की आपकी जो फ़ोनपे की ऐप आपने फ़ोन में इंस्टॉल कर रखी है, फ़ोनपे की ऐप को आपको जो है ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद दोस्तों इसमें एक ऑप्शन आएगा रिचार्ज एंड बिल पे के, तो इसमें एक ऑप्शन मिल जाएगा आपको इलेक्ट्रिसिटी का। तो आपको इलेक्ट्रिसिटी वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना। जैसे आप इलेक्ट्रिसिटी के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे, क्लिक करते ही ये जो है यहाँ पर कई जो इलेक्ट्रिसिटी डिस्कॉम है उनकी लिस्ट आ जाएगी। आप जिस भी अंतर्गत आप आते हो, जिस जिस भी डिस्कॉम के अंतर्गत, उसके ऊपर आपको क्लिक करके और आप जो है इजीली जो है पे कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले ये देखना है कि आपके स्टेट का कौन सा डिस्कॉम आपको बिजली सब सप्लाई कर रहे हो और उसके अंतर्गत आप किसके अंतर्गत आते हो, उसी के अंतर्गत आपको जो है सबसे पहले क्लिक करना है। यहाँ पर ऑल इंडिया जो इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई कंपनी है उनकी लिस्ट दी हुई है। तो आप जि-, जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हो और स्टेट में भी कई होंगे, तो जिस भी कंपनी के अंतर्गत आप आते हो उसके ऊपर आपको क्लिक कर लेनी है। जैसे राजस्थान के निवासी, इसमें राजस्थान के कई दिए हुए हैं, जैसे अजमेर विद्युत वितरण निगम लिमिटेड, जयपुर, जोधपुर, बीकानेर। तो रा-, इसमें भी अगर आप अजमेर के अंतर्गत आते हो तो अजमेर, या फिर इसमें दिया हुआ जैसे आप अगर आसाम के निवासी हो तो आसाम पावर डिस्ट्रीब्यूशन, या तो बम्बई के हो तो बेस्ट बम्बई। तो यहाँ पर जो है अलग-अलग दिए हुए हैं। तो आपको सबसे पहले ये कंफर्म करना है कि आपका इलेक्ट्रिसिटी आपको जो सप्लाई कर रही है वो कौन सी कंपनी है। तो यहाँ पर पूरी, जैसे यहाँ पर दिल्ली का भी दिया हुआ है, यमुना, इसके बाद में भरतपुर इलेक्ट्रिसिटी, तो यहाँ पर कई है। तो सबसे पहले आपको अपनी लिस्ट जो है सेलेक्ट कर लेनी है। तो जैसे मेरा जो है, मैं अजमेर विद्युत वितरण निगम लिमिटेड के अंतर्गत आता हूँ, तो ये राजस्थान में भी कई है, तो मैंने अजमेर विद्युत वितरण निगम लिमिटेड को सेलेक्ट कर लिया है। इसके बाद में यहाँ पर के नंबर, तो आपको के नंबर आपके बिल में मिल जाएगा। बिल आपको ऊपर भी देख सकते हो, व्यू बिल सैंपल का जो ऑप्शन है आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना। जैसे आप क्लिक करोगे, क्लिक करते ही यहाँ पर देखो दिया हुआ है के नंबर, तो यहाँ पर जो है आपका ओरिजिनल बिल है, वहाँ पर देख के ये बारह डिजिट का के नंबर होता है। के नंबर के द्वारा आप के नंबर का जो ऑप्शन दिया है वहाँ पर अपना के नंबर एंटर करें और जितना पैसा आपके बिल में आया हुआ है वो ऑटोमेटिक ये फ़ोन पे ले लेगा और वो पे कर दे। तो आप अपना सैंपल देख सकते हो कि आपका के नंबर कहाँ मिलेगा। तो मैंने देख लिया है, अभी जो के नंबर में है इसमें बिल में मेरे जो ओरिजिनल बिल जो मैं बिल डिपॉजिट करना चाहता हूँ उसमें मैं के नंबर देख के ये बारह डिजिट का के नंबर है, यहाँ पर मैं के नंबर को इंटर कर देता हूँ। जैसे मैं के नंबर को इंटर करके नीचे जो कन्फर्म का ऑप्शन दिया हुआ है इसको मैं जो है कन्फर्म कर, कर देता हूँ। जैसे ही आप कंफर्म करोगे, कंफर्म करते ही आपकी जो है डिटेल वेरीफाई होने में यानी लोड होने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है, तो आपको थोड़ी सी देर इसका जो है इंतज़ार कर लेना है। और जैसे ही फिर ये, लोड हो जाएगा। लोड होते ही देखो यहाँ पर शो कर देगा, ऊपर आपका के नंबर, नीचे जो है कस्टमर का नाम शो कर देगा और बिल डेट और कितने रुपए हैं वो शो कर देगा। इसके बाद में ड्यू डेट यानी बिल की जो है ड्यू डेट क्या है वो शो कर देगा। अभी ये आपको एक बार जो है आपका सब कुछ चेक कर लेना है कि मेरा कस्टमर नाम यहाँ जो फ़ोनपे में शो कर रहा है और जो बिल में है वो ठीक है कि नहीं है। इसके बाद में बिल में भी ड्यू डेट लिखी हुई होगी तो यहाँ पर जो है वो भी आपको यहाँ पर चेक कर लेना है। और जो बिल में रुपए है वही है फ़ोनपे का, फ़ोनपे भी उतने ही रुपए लेगा, जैसे अठारह सौ पचहत्तर तो आपके बिल में भी अठारह सौ पचहत्तर रुपये शो करेंगे। तो अभी हमारे को बिल पे करने के जो प्रोसीड टू पे का ऑप्शन है, प्रोसीड टू पे वाले ऑप्शन के ऊपर हमारे को क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे, क्लिक करते ही आप जो यूपीआई ट्रांसफ़र करते हो फ़ोनपे के द्वारा, सेम प्रोसीजर है। जिस भी आपका अगर एक से ज़्यादा अकाउंट है तो जिस भी अकाउंट से आप पैसे डेबिट करवाना चाहते हो उसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद जो है पे पे का जो नीचे ऑप्शन दिया है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो इस तरह से इजीली जो है आप फ़ोनपे के द्वारा अपनी इलेक्ट्रिसिटी का पैसा जो है घर बैठे ही मोबाइल के द्वारा डिपॉजिट कर सकते हो। चाहे आप इंडिया में किसी भी स्टेट से बिलोंग कर रहे हो, आप इजीली अपना जो है पैसा बिजली का बिल जमा कर सकते हो। फिर भी आपको कोई भी किसी प्रकार की क्यूरी हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, मैं ज़रूर आपकी हेल्प करूँगा। Thank you.